तो देखिए, बारिश के मौसम में अगर दोपहर की चाय के साथ कुछ करारा सा नाश्ता मिल जाए तो उसकी बात ही अलग है। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी super rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त, एकदम मार्केट जैसी खारी, जिसे puff भी कहते हैं, खारी भी कहते हैं। बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है और आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है और बहुत ही क्रिस्पी बनती है। तो चलिए बना लेते हैं खारी। तो देखिए, खारी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कप मैदा लिया है। तो मैं मार्केट जैसा खारी बना रही हूँ, इसलिए मैंने मैदा का इस्तेमाल किया है। अगर आप चाहें तो इसे गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, आधा चम्मच डालेंगे नमक, स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। आधा चम्मच अजवाइन हाथों से रब करके डाल दीजिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है अजवाइन का। अब यहाँ पर अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। मैंने यहाँ पर सभी को मिक्स कर दिया है। अब इसमें मोयन डालेंगे। तो मोयन के लिए मैं तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने तीन छोटे चम्मच ऑयल के लिए, जो खाना खाते हैं ना, वही वाले चम्मच लिए। ये देखिए इस तरह से आप यहाँ पर घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन घी से क्या होगा ना, थोड़ा खस्ता हो जाएँगे, लेकिन हमें इसे करारा बनाना है, क्रंची क्रंची होना चाहिए। तो यहाँ पर ये जो ऑयल है ना, उसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हम घी का आगे इस्तेमाल करने वाले हैं, जब इसकी लेयर बनाएंगे ना तब इसमें घी डालेंगे। अब यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने, ऑयल अच्छे से मिल गया है। तो यहाँ पर मैंने पानी लिया है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते उसका आटा लगाएंगे। तो आटा आपको सॉफ्ट रखना है, हार्ड नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल रही हूँ और उसका आटा लगा रही हूँ। तो अच्छे से रब करते हुए मिला लीजिएगा। यहाँ पर देखिए आटा मैंने सॉफ्ट लगाया इस तरह का, अब इसे चिकना नहीं किया, इस तरह से देखिए रफली लगाया है। अब क्या करेंगे, ढककर पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। अब यहाँ एक कटोरी ली है और इसमें डाल रही हूँ मैं डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लोर। आप यहाँ पर अरारोट पाउडर भी ले सकते हैं या फिर मैदा से ही इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर एक चम्मच इसमें डालेंगे मैदा। और अब यहाँ पर एक टेबल स्पून भरकर डाल रही हूँ देसी घी। घी को मैंने मेल्ट करके लिया है। तो घी डालने से क्या होता है ना, अच्छे से लेयर्स निकल कर आती है खारी की हमारे। तो यहाँ पर अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। अभी देखिए आपको लिक्विड सा लग रहा है ना ये, लेकिन थोड़ी देर में ये थोड़ा जम जाएगा क्योंकि ये घी है और बारिश का मौसम हुआ तो थोड़ा सा ठंडा भी हो रहा है मौसम, तो ये जम जाएगा। अभी आपको थोड़ा पतला सा लग रहा है। इसे स्लेरी भी कहते हैं या फिर इसे कॉर्नफ्लोर का घोल भी बोलते हैं। अब यहाँ पर देखिए आटा जो है अच्छे से रेस्ट कर चुका है, ये देखिए, और सॉफ्ट आटा है। तो क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे चिकना करेंगे, बहुत ज़्यादा इसे चिकना नहीं करना है हमें। तो यहाँ पर इस तरह से थोड़ा मसल लेती हूँ। देखिए आटा मैं आपको दिखा देती हूँ, सॉफ्ट ही आटा बना है, ये देखिए। अब यहाँ पर किचन काउंटर को अच्छे से क्लीन कर लिया है मैंने और यहाँ पे मैंने सूखा मैदा डाला थोड़ा सा और इस तरह से थोड़ा और मैश कर लेती हूँ उसे। ये देखिए जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं ना, आपको इस तरह से इसे मैश कर लेना है थोड़ा। अब यहाँ पर एक बड़ा सा पेड़ा बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा पेड़ा बना लिया है और अब इसे थोड़ा सा बेल लूँगी ताकि मैं इसे चार हिस्सों में डिवाइड कर सकूँ। तो यहाँ पर मैंने नाइफ़ लिया है और इसे चार हिस्सों में कट कर लेंगे। ये देखिए, क्योंकि हम इसकी चार रोटी बनाने वाले हैं पतली पतली सी। ये देखिए मैंने चार हिस्सों में से डिवाइड कर लिया है और देखिए इसमें लेयर सी बन जाती है, देखिए मैदे में। ये देखिए अब क्या करना है, अब पेड़े बना लेने हैं इन चारों के अच्छे से।
ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने इसके पेड़े बना लिए हैं देखिए, और जो तीन पेड़े ने उठाकर मैं इस तरह से ढक कर रख देती हूँ ताकि मैदा जो है ना सूखेंगे नहीं। ये देखिए, और ये जो हमारा एक पेड़ा है इसे लेंगे और सूखे आटे की मदद से मैदा से आप इसे इस तरह से बेल लीजिएगा और इसे बहुत पतला बेलना है आपको, मोटा मत रखिएगा वरना क्या होगा ना खारी में एक लेयर से अच्छी नहीं बनेगी और क्रंचीपन नहीं आएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे बेल रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए एक बड़ी सी रोटी बना ली है मैंने, देखिए इस तरह से, और पतला सा इसे बेला है देखिए। और ये सॉफ्ट आटा है ना इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। देखिए बेलने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन आप ये सूखा मैदा डालकर आप बेल सकते हैं। अब ये देखिए मैंने हाथ में लेकर दिखाया किस तरह से मेरा हाथ दिख रहा है ना आपको, इतना पतला ये होना चाहिए। ये देखिए इसकी लेयर्स बहुत अच्छी निकल कर आती है। तो यहाँ पर देखिए एक रोटी बनकर तैयार हो चुकी है हमारी। ये देखिए, तो अब इसे एक प्लेट में रख देते हैं और फिर से एक और रोटी बनाएंगे। तो दो रोटी से हमें इसे बनाना है। ये देखिए इसे भी इस तरह से बेल लेती हूँ, पतला सा हमें बेलना है इसे। देखिए ये देखिए, तो यहाँ पर ये एक रोटी भी बनकर तैयार हो चुकी है हमारी। तो यहाँ पर दो रोटी हमें चाहिए। अब क्या करूँगी, एक रोटी को इस तरह से लेना है और जो हमने ये घोल बनाया है ना, इस घोल को अच्छे से देखिए किस तरह से गाढ़ा हो गया है ना, अब इसे अच्छे से लगा दीजिए रोटी के ऊपर बढ़िया से, सभी तरफ अच्छे से फैलाते हुए लगाइएगा। अच्छे से लगाएंगे ना तो इसकी जो लेयर्स है ना बहुत अच्छी खुलकर आएगी और बहुत ही क्रंची बनेंगी। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से इसे लगा दिया है रोटी पर एक पर, और जो दूसरी रोटी बनाई थी ना वो भी इस तरह से रख देंगे इस पर। ये देखिए मैदा जो है ना थोड़ा सा सिकुड़ जाता है जब हम इसे बेलते हैं ना, तो अच्छे से इसे हाथों से इस तरह से बड़ा करके इस तरह से और फैला दीजिए पूरी रोटी पर। थोड़ा सा बेलन भी चला सकते हैं आप इस तरह से। अब इस पर क्या करेंगे, फिर से ये जो हमने घोल बनाया था ना वो लगा देते हैं। घी और मैदे का घोल जो है वो इस पर लगा दीजिए, सारी तरफ अच्छे से लगा दिया है देखिए मैंने। तो ऐसे हमें करके दो बनाने हैं देखिए इस तरह से पैकेट से। अब यहाँ पर इस तरह से उठाइए और इस तरह रखिए और उस पर भी थोड़ा सा जो घोल है वो लगा दीजिए। और ये वाली जो साइड है ना इसे उठाकर इस वाली साइड पे रखेंगे, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं ना वैसे आपको इसे बनाना है। और इस पर भी आप क्या करेंगे, घी और मैदे का कॉर्नफ्लोर का इस तरह से घोल लगा दीजिए ताकि अच्छी अच्छी से इसमें लेयर्स निकले। और अब क्या करना है, फिर से एक इस तरफ से उठाना है और उस तरफ इसे लगाना है। एक पॉकेट सा बनाएंगे ये देखिए स्क्वायर में, और इस पर भी थोड़ा सा मैदे का घोल मतलब घोल लगा दीजिएगा घी का। ये देखिए अब इस तरह से हमें दोनों पॉकेट बनाकर तैयार कर लेने हैं, यानी कि हमने चार रोटी बनाई है तो दो पॉकेट बनकर तैयार होंगे। अब इस तरह से एक को लेना है आपको और सूखा मैदा लीजिए और इसे इस तरह से बेल लीजिए। तो आपको इसे गोल नहीं करना है, ऐसे स्क्वायर में ही इसे बेलना है ताकि काटने में जब हम इसे कटिंग करेंगे ना तो आसानी रहेगी, हमें दिक्कत नहीं होगी बेलने में। ये देखिए तो इस तरह से सूखे आटे की मदद से आप इसे बेल लीजिए। बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं करना, इस बात का ध्यान रखिएगा, और हल्के हाथों से इसे बेलिएगा, वरना क्या होगा ना इसकी लेयर्स ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे हल्के हाथों से बेल रही हूँ, मैंने इस तरह से इसे बेल लिया है देखिए। अब यहाँ पर मैंने नाइफ़ लिया है और नाइफ़ से इसे इस तरह से कट कर रही हूँ। देखिए मैंने थोड़े बड़े पीसेस में रखा है, जैसे मार्केट में मिलती है ना वैसे इसे रखा है। आप चाहे तो छोटे छोटे पीसेस भी बना सकते हैं इसके। ये देखिए मैंने इस तरह से इसे कट कर लिया है।
ये देखिए, और देखिए मैंने बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं किया है, इस तरह से मोटा रखा है। देखिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, देखिए इस तरह से आपको इसे रखना है। तो एक प्लेट में इसे सभी टुकड़ों को इस तरह से रख लेंगे और जो दूसरे वाला हमने पॉकेट बनाया ना, उसे भी इस तरह से हम कट करेंगे। तो चलिए मैं उसे भी क्या करती हूँ, बेल लेती हूँ इस तरह से। तो यहाँ मैंने इसे भी बेल लिया है देखिए, और आपको इसे स्क्वायर ही रखना है और इसे भी कट कर लेते हैं उस तरह से। ये देखिए, तो सभी को देखिए मैंने कट कर लिया है और प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए इससे भी इस तरह से ही रखा है। बहुत ज़्यादा पतला करेंगे ना तो इसकी लेयर्स ख़त्म हो जाती है। तो अब यहाँ पर देखिए गैस पर मैंने कढ़ाई रखी है और कढ़ाई में मैंने ऑयल डाला है। ऑयल आपका बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। हल्का गर्म है ऑयल हमें चाहिए होगा। जब ऑयल हल्का गर्म हो जाए तो गैस को मीडियम कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए ऑयल हल्का गर्म हो गया है तो मैं इसमें डाल रही हूँ हमारे जो ये ना खारी। तो बहुत ज़्यादा एक साथ मत डालिएगा, पहले आप थोड़े डालकर देखिएगा, क्योंकि आप जब इसे चलाएंगे ना तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगी आपको। इसे बहुत हल्के हाथों से पकाना है, हमें फ्राई करना है, यानी कि ये डालते देखिए ऊपर आ जाते हैं, क्योंकि ये बहुत जल्दी बन जाते हैं। तीन से चार मिनट में ही ये तैयार हो जाते हैं देखिए। और आपको क्या करना है, हल्के हल्के हाथों से ही इन्हें पलटना है, क्योंकि अभी बहुत सॉफ्ट है ये, और डालते इसको छूना नहीं है बिल्कुल भी। अब यहाँ देखिए जब इस तरह से इसकी लेयर्स खुलने लगे ना, तब आपको इस तरह से छोटी चम्मच लेनी है और चम्मच से आप इसे हल्के हल्के हाथों से पलट दीजिए। जब थोड़ा सा ये कलर पकड़ लेंगे या थोड़ा सा डार्क हो जाएंगे ना, तब इसे आप अच्छे से चला सकते हैं। अगर आप इसे इस समय आप बहुत ज़ोर ज़ोर से चलाएंगे ना तो इसकी लेयर्स है ना जो बिखरने लग जाएगी, खुलने लग जाएगी, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और अगर आपने बहुत ज़्यादा ऑयल गर्म कर लिया होगा तो क्या होगा, ये ऊपर से बन जाएगी लेकिन अंदर की लेयर्स खुलेगी नहीं और पकेगी भी नहीं। यहाँ देखिए लेयर्स किस तरह से इसमें खुल रही है, मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह से। और यहाँ पर देखिए मैंने वीडियो को स्किप नहीं किया है, अच्छे से आपको सब कुछ दिखाया है। देखिए जिस तरह से बना है। अब यहाँ देखिए कलर कितना प्यारा आ गया है इसका। इसको बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं किया जाता है, बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं लाया जाता है। अगर आप चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मार्केट में ऐसे ही कलर का ये मिलता है, थोड़ा सा डार्क थोड़ा सा कम डार्क ऐसा होता है। यहाँ पर निकाल लिया है देखिए, चार से पाँच मिनट लगती है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। ये देखिए, और इसकी लेयर्स देखिए कितनी बढ़िया निकली है। अब यहाँ पर देखिए दूसरा वाला बैच भी आप लोगों को दिखा देती हूँ। ऑयल अगर आपका बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए ना तो ठंडा कर लीजिएगा, फिर इसमें डालिएगा। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने थोड़े से ज़्यादा डाल दिए हैं। और गैस को यहाँ पर देखिए मैंने मीडियम कर करा हुआ है, फुल मत कीजिएगा वरना क्या होगा ना ऊपर से ये जल जाएंगे, जल्दी से कलर पकड़ लेंगे और इसकी लेयर से नहीं खुल पाएगी। ये देखिए, और अभी देखिए आपको इसे छूना नहीं है, बस क्या कर रही हूँ मैं इस तरह से थोड़ा साइड में इसे कर देती हूँ, ताकि जो ये ऊपर नीचे इस तरह से हो रहे हैं ना, ताकि ये अच्छे से इस पर हीट लगे। ये देखिए मैंने चम्मच से इस तरह से थोड़ा साइड में कर दिया है और अभी इसे बनने देते हैं। और ये देखिए फिर हम इसे थोड़ा सा जब नीचे से पक जाएंगे ना तो इसे छोटी चम्मच से, जैसा कि मैंने पहले बताया, हल्के हाथों से इसे पलटेंगे। और इसकी लेयर्स आप देख रहे हैं किस तरह से खुल रही है, बहुत गजब बनते हैं। घर पर भी आप इसे बनाकर महीने भर के लिए स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और चाय के साथ जब भी मन करे आप नाश्ता या फिर वैसे भी इसे खा सकते हैं। यहाँ देखिए मैं इसे अलट पलट करती जा रही हूँ, इसकी लेयर्स देख लीजिए कितनी बढ़िया है।
ये देखिए तो अच्छा सा इसका भी कलर आने देते हैं, उसके बाद इसे निकालेंगे। यहाँ पर देखिए मैं अलट पलट करती हूँ, इसे भी पका रही हूँ। सेम प्रोसेस से इसे पका लेना है, यानी कि फ्राई कर लेना है आप लोगों को। अब यहाँ देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है और कितनी अच्छी इसकी लेयर्स खुली है देखिए। तो इनको इस तरह से आपको थोड़ी देर के लिए रखना होगा ताकि जिसमें एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना वो निकल के आ जाएगा। तो जर में रखिएगा ताकि एक्स्ट्रा ऑयल आ जाए। यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से रखा था और फिर अब मैं इसे सर्व कर रही हूँ। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। और आपको मेरी रेसिपियाँ कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए कितनी क्रिस्पी है, मैं आपको तोड़कर भी दिखाऊंगी, इसकी आवाज़ भी सुनाऊंगी। ये देखिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।